Good afternoon students, today my topic is on exponents and powers chapter 13 class 7 subject mathematics आज हम exponents and powers में पहले हम introduction के, introduction देंगे आपको exponents के बारे में actually exponents होता क्या है, जैसे कि मैं अगर एक example लूँ, if I write 10 raised power 4, 10 raised power 4 ये जो है, ये 10 जो है, ये है base, क्या है, this is base, ये जो 10 ये जो उपर 4 है, this is exponent, इसको क्या कहते है, exponent कहते हैं इसको ये 10 है base, ये 4 जो उपर है, raised power ये क्या है, exponent, ये जो सारा है, इसको बोलते है power, क्या बोलते हैं, power, अब ये जो है 10 raised power 4, 10 raised power 4 इसका क्या मतलब है, that means that is exponential form, ये किस में है, ये exponential form में है, 10 raised power 4 exponent जैसे कि अगर गिवन हो, 10 raised power 4 दिया गया हो, हमें क्या, इसका क्या मतलब है? This means that 10 multiplied by 4 times. 10 is multiplied by 4 times. 10 raised power 4 means 10 is multiplied by 4 times. 10 को 4 बार multiply करें. जैसे 10 raised power 4 कैसे हम लिखेंगे? 10 multiplied into 10, multiplied into 10, multiplied into 10. कितनी बार हुआ है? 1, 2, 3, 4. This is 10 raised power 4. This means 10 into 10 into 10 into 10, 4 times 10. 10 multiplied by 4 times. इसी तरह अगर हम एक और एक्जांपल देंगे, if 2 raised power 6 दिया हो, if 2 raised power 6 दिया हो, उसका क्या मतलब है? 2 is multiplied by 6 times. 2 is multiplied by 6 times. That means, यह जो है 2 raised power इसको बोलते हैं, जो इसके उपर जो है, इसको raised power. 2 raised power 6. हम इसको पढ़ते हैं, 2 raised power 6. जैसे जो यह 6 है, यह क्या है? That is exponent. That is exponent. यह नीचे 2 जो है, यह क्या है? Base. Base और exponent को मिला के क्या बनता है? Power. इसको क्या बोलते हैं? 2 raised power 6. 2 है, 6 बार multiply. 2 multiply over 2, multiply into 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 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, that means 2 raised power 6. 2 is multiplied by 6 times. 2 is multiplied, 6 times. 6 बार multiply है, 2. If number is 512, you have to write in exponential form. अगर number दिया हो, 512 है number, तो हम यह कैसे exponential form में लिखेंगे? जैसे यह है, यह है exponential form में. यह भी है exponential form में. यह 10 is power 4, यहाँ पे exponential form में है. 10 जो है, 10 है base, यह जो 4 है, यह है exponent. यह सारा बन गया power. अब है, मैं नमबर है. आपको मैं एक्जांपल के थो समझाती हूँ, आपको introduction देती हूँ, इस chapter का. फिर आगे हम इसके question जो है, वो easy हो जाएंगे, करना, आपको समझना. If number is 512, you have to write it in exponential form. अगर 512 है, इसको कैसे हम exponential form में लिखेंगे? जैसे कि पहले हम इसका frying factorization निकाल लेंगे. क्या निकाल लेंगे? फ्राइंट फैक्टराइजेशन 512 का. 512 का हम पहले 2 से ही करते हैं start. 2 से, 2, 2 जा 4, 2, 5 जा 10, 2, 6, जा 12. अब 2 से और हो जाएगा, 2, 1, जा 2, 2, 2, 4. इसका 1 जिए, 2, 8, 16, 2, 6, 12, 2, 4, 8. 2, 3, जा 6, 2, 2, जा 4. फिर से 2 के साथ, 2, 16, जा 32, 2, 1, जा 2, या 2, 6, जा 12. 2, 8 जा 16, 2, 4 जा 8, 2, 2 जा 4, 2, 1 जा 2 कितने 4 आए इसमें? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तू आए कितने 2 आए इसमें? 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9, कितने 2 आए? 9, 2 आए इसमें यानि कि 5, 1, 2 को हमने प्राइम फेक्टराइजेशन की इसको किसी हुए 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 प्राइम फेक्टराइजेशन कौन-कौन से निकले इसको 2 निकले 9, 2, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 इसका मतलब है 5, 1, 2 जो है 2 कितनी बार आए इसको? 9 टाइम यानि कि 2 कितनी टाइम हुआ? 9 टाइम हुआ अब इसको 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 जो 5, 1, 2 है वो हमको लिखना था किसमें लिखना है? एक्सपोनेंचल फार में अब क्या बन गया है वो? 2 रेस पावर 9 बन गया निकला? 2 रेस पावर 9 डाइट इस, आपने वार समझा होगा एक्सेपोनेंचल फार में कैसे थे हम जेज करते हैं या एक्सपोनेंट क्या है? बैस क्या है? तो डैटिस आवल, टोड़ेस् टोप झाल झाल झाल